कि अग्याओ कर सबी लोग औलाइन आ जए आप लोग औलाइन ए चुके हैं आपको आवाज आ रही है मेरी अगर आवाद आ रही है तों कमेंट करिए कि अभा जा रही है आपको तो तो अखुज़ कमेंट करिए कमेंट मैंने ओнопल दिया यहां से देख पा रहा हूं है कि सब लोग ऑनलाइन आ जाईए ठीक है कि अधो लोग आ चुके हैं ठीक है जल्दी जल्दी आनलाइन जी जी आजए ठीक है आप आ चुके हैं कि सब लोग ऑनलाइन आ जाईए और जाकर के ग्रूप में सेर कर दीजिए एक बार अपने अपने ग्रूप में अलग अलग ब्यूंक कर दीजी गूप में लिंक कर दीजे वीडियों का जल्दी समय स्टार्ट करता हूँ आपके लिए आपके लिए बहतरिंग कुष्टन का सेट लेका आया हूं जो कि कल के रूसियू जो की कल वीडियो और आपने अच्छे देखा हुआ कि हर बार मैं एसाइए करूंग जितने भी आपको चैप्टर पढ़ाए जाएंगे उससे रिलेटेट क्वेस्टन अगले दिन आपको मिलेंगे ताकि आपको बहुतर तैयारी हो सके mcq के रूप में multiple choice question और बहुवी कल्पी प्रश्ण के रूप में आपको मिलेंगे आप उसको study करिए एच्छे से तो में यहां पर वीडियो को like कर दीजेगा ठीक है अंशे जहे तं में जाकर के like कर दीजेगा थो पता मुझे चले कि हाँ यह यहां पर आप आप आ चुके है जल्दी जल्दी सेर करिए वीडियो को और तीन लोग अभी सिर्फ आए हुए हैं अभी बहुत कम लोग हैं ठीक है जल्दी जाके सेर करिए लोगों बताईए कि क्लास स्टार्ट हो चुका है आप लोग जल्दी से करिए और क्लास स्टार्ट हो चुका है बस तीन लोग से कैसे हम चलेगा आप लोग कैसे एक्टिव नहीं है चीक है चार लोग आ चुके हैं और कमेंड करके मुझे बताते रही है कि कौन गोन आ चुका एठीक है ताकि मैं प्रजन्ट उसका लगाता रहूं अटेंडेंस लगाता रहूं उसका ऑप होगें सीवम औरुद्रसात में है तो थीख है प्रिजेंट ओंगें ऑपके ठीक है हुआ ऑप आचुके हैं बहुत लेट में आप लोग आते हैं चलिए ठीक स्टाट करते हैं चार लोग ऑनलाइन आ चुके हैं और दो लाइक है कंजूसी क्यों हो रही है लाइक बटन दबाने में भी कंजूसी और अभी तो तीन लोग ऑनलाइन है ऐसा लग रहा है अभी दो लोग तो हाँ चार लोग हो चुके हैं तो लाइक दबा दिजे पहले से क्योंकि आप तो जानते हैं यह वीडियो तो अच्छा ही होगा चलिए ठीक है तो ऐसा है कि कुश आपको मिलेंगे वह कल के वीडियो से रिलेटेड ही मिलेंगे जो कि मैंने रिस्टिन रिवल्यूशन के लिए बात किया था आप से अथा मैं एक्स्प्लेइन भी करूंगा और सिक चार लोग अभी हैं कितने लोग प्रजेंट ही नहीं है अभी तो कैसे मतलब ऐसे कैसे क्ला और काम नहीं कर रहा है कि ता पांच होएं ठीक है ओके वेरी गुड़ और जल्दी जल्दी होएं के ऑनलाइन आईए आप लोग आप आवाज तुआरह यह मेरी इसक्लियर ना आवाज तो आ रहा है कि कमेंट करके बताईए आवाज तो आ रहीए इस टार टिया जाए अभी अबहुत ही सब्सक्राइब करने वाला हो आपके लिए सब्सक्राइब स 그건 क्यावाब के व्याहि के लिए abroad उत्त में हुए ते थीक 하루 तो आ रहा है ओकरिदिमा यह मिं ढूंक की ठीक है एजे पिशालिया तो स्टाइब करते हैं हम ठीक है और चार लोग में ऑफी आइन है और कैसे आप लोग का नेट काम नहीं कर रहा है सर हो गया है ओक्टे पवन ठीक है तो आप आन-लाइन आ जाईए आप सब लोग और लिंग को सेर कर दीजिए वीडियो को वीडियो के लिंक के सेर कर दीजिए ठीक है उससे बहतर लोगों को समझ में आएगा चलिए सेट काहला कोजैन है आपके लेकर आया हूं और पहला क्वेश्चन आपका जो है वह बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेट्स नमर बन का pickle बोल्सेविक पार्टी फाठी उसका लिडर कौन था मैं और कोई भी आफलाइन नहीं होगा कोई भी गूगल नहीं करेंगे तुरन्त आप आंसा दीजेगा कमेंट सेक्शन में सबका मैं आंसर देख रहाएं ठीक है था पवन कुमार बी ओके लेनिन रेनू के गुड़ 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 बहुत सही अमन गुपता अच्छा होगे ठीक है भी ठीक है ठीक है जल्दी जल्दी आप लोग बताएं इसका अंसर क्या होगा चलिए ठीक है वैसे मैं आपको बता दूं कि इसका जो करेक्ट आंसर लेनिन ठीक है कैसे याद रख सकते हैं देखिए बोल से बोल सेमिक हो जाए अपको लेनिन हो जाये से आगर से जिए तरह से याद रख सकते हैं इस बात को Link को ध्राइन रखिये गा मैने बताया था जैसा कि की रसियन रिवन्यूशन में दो पार्टी थी इसमें दो दल बढ़ चुके थे जैसे नर्म दल और गरम दल में शूरत के दिवेशन में बढ़ चुके थे उसी तरह R eficAls वो अपने पार्टी को तो नहीं मानता था, उसका नाम था Karl Marks ठीक है, मेंसविक, चलिए M से मेंसविक, M से मार्कस ठीक, इस तरह से आप याद रख सकते हैं, चलिए आज आते हैं आज के दूसरे नंबर पर question पर, और दूसरे नंबर question की चरचा कर लेते हैं, दूसरे नंबर question था यानि वहां का राजा था रसिया का उसको पूरी तरह से गद्दीस वकार उखाड करें फेक दिया घए तक तुरंथ आप कमेंट करके इसका अपसन बताई अफसन नंबर ए बी, सी या डी जल्दी से आप कमेंट करके बताएए कि आपसन नमबर कौन सा आंसर होगा आपके लिए क्वेस्टन है कि रसिया में कब राजा के सासन को उखाड़के फेक दिया गया जारिष्ट ठीक है तुरंट आप बताएए आपसन नमबर कौन सा सही होगा आपन कुमार जल्दी-जल्दी ऑपसन आप तुरंट टिक करिए कौन सा आपसन नमबर को सही होगा है प्रिदिमाःक जल्द होगा नूज पटेल वैसे अभी तक मैंने अनीज का अंसर नहीं आया अभी तक अभी तक कहां है सब लोग कुछ सीवं का साथ में कोई बात नहीं तो बिल्कुल सही है आपका जबाव और आपका जो जवाब है वहाँ के लोगों का जो गुसा था वो और ज्यादा बढ़ चुका था क्योंकि लेनिन का ऐसा कहना था कि आपको फर्स्ट वर्ल्ड वार में इंट्री नहीं लेना चाहिए था स्वीट्जर लेंड से बैट करके वो सारे सजेशन दे रहा था रसियन गवर्मेंट को जो रसिया का राजा था जार निकोल सेकेंड लेकिन रसिया का राजा मानने को तयार नहीं था क्योंकि वो जानता था कि अगर मैं वर्ल्ड वार फर्स्ट में सामिल नहीं हुआ तो यह पूरे महल को घेर लेती है पूरी जनता राजा के और इस तरह से जो राजा रहता है उसके सत्ता को उखाड करके 1917 में जो फ्रांस के करांती जैसे होती है 141789 में उसी तरह आपको जान करके ये भी जानना होगा कि 1917 में रूस की करांती भी हो जाती है जिसमें जार राजा जिसका नाम था निकॉलर सेकेंड उसको उखाड करके फेक दिया जाता है तो आप लोका ब चाहजर का question जो है वह है कि जारीना Alexandra was of the जारीना Alexandra जो कि आपको पता होगा मैंने आपको बताया भी था कि ये जो है महरानी थी ये जो है कि वो सासी का थी ये राजा की wife थी वो किस origin की थी कहां की रहने वाली थी ठीक है आपके सामने option ए है जर्मन ओरिजिन फ्रेंच ओरिजिन रसियन ओरिजिन या डच ओरिजिन यानि जर्मनी की रहने वाली थी फ्रांस की रहने वाली थी रसिया की रहने वाली थी या डच की रहने वाली थी फटा फट आंसर करिए इसका बहुत थी ज्यादा इंट्रेस्टिंग इसका आंसर है आप तुरंत बताईए तक मैं आपके कमेंट देख रहा हूँ और तुरंट आस पमेंट करके बताईये इसका और 7 लोग देख रहा है और 5 लाइक है आपको जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करिए पहले मैं कमेंट आपके देख रहा हूं ठीक है आपके कमेंट मैं देख रहा हूं जल्दी जल्दी आप जो है ऑपसन अजय सी ओके चलिए जल्दी जल्दी कमेंट करिए और फटा फट बताइए आंसर इसका क्या है जरीना अलेकं जेनरा वह कहां कि थी ठीक है आंसर देखर करके आप हमको बताइए कि कहां कि थी वो लिए मैं चलिए आपका जो आफसन था वो देख लिया है और आफसन जो आपका करेक्ट है वह आपका क्या है रिदिमा चलिए आपका balcony जेख लेते हैं मैं आप तरीटकरिये मैं आपको बताता ہوں क्या है ठीक है देखे तो इस कुरेक्ट पोना चाहिए कि साधी होता था वह किसके रानी के साथ होता था किस देश के आस्ट्रिया के महरानी के साथ होता था 90% केसेश में ऐसा देखा गया है लेकिन उसी तरह अगर हम बात करें कि रसिया के राजा की साधी किस्से हुई थी तो वो भी ऑस्ट्रिया के ही एक पार्ट कह सकते हैं क्योंकि जर्मनी पहले एक देश तो नहीं था पहले ऑस्ट्रिया के ही अंदर एक देश हुआ करता दक यह जर्मनी तो जर्मन ओरीजिन की रहने वाली थी जारीणा एक marketing कहां के रहने वाली थी इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा आफ प्र जादा इस चीजर को बहुत जादा इंपोर्टैंट यह कोअ को आजका है आपके एक जाम में ठीक है चलिए मैं आपको ठीक है बिल्कुल बिल्कुल आप लोग ःतरोए को और यह तें आंसार यह आते की जे आपने फॉर्द क्वेस्टन पर फॉर्थ क्वेस्टन की यानि जो जदिदीच थे रूस की क्रांती में जो जदिदीच थे वो कौन थे क्या मुस्लिम समाश सुधार्ट थे एक क्या मुस्लिम एजुकेशनिस्ट थे रिप्टार्मण समयूर्ट थे तो आप बताईये जदीदीज जो कि रसिया में बहुत सारे काष्ट के लोग रहते थे जैसा कि मुस्लिम भो क्रिस्चन हो मैंने बतान når पोलन गूल के लोगों भोजिंत by मैंने आपको बताया था तो कन से सक्षिंध में कि इसका correct answer क्या होगा कि जदीदी जो थे वो रसिया में रहने वाले रूस के क्रांती के समय रहने वाले लोग थे 19th century में तो आपको बताना है कि ये कौन थे ठीक है चलिए फटा फट answer करके बताईए option आपके सामने ABCD दिया हुआ है आप तुरंत answer करिए और बताईए कि जल्दी कमेंट करके बताएं कि इसका जो correct answer होगा वो क्या होगा ओके पमन कुमार भी ऑके अनुज पटेल भी रिदिमा भी ओके चलिए वैसे मैं बता दूँ आपको कोई जो जदी जीद थे ठीक है चलिए मैं बताता हूं आपको चलिए ठीक है आपका जो भी option था कोई किसी ने option number B को चुना किसी ने अजय ने यह बताया तो ठीक है बिलकुल आपका correct answer है option number A जो है वो correct answer है यह जो लोग थे वो थे मुस्लिम reformer थे ठीक है यह क्या थे मुस्लिम reformer ठीक है याद रखेगा जो जदीदी थे वो थे मुस्लिम reformer इनको जो है इन्होंने क्या है कि यह जब 19 संचुरी में यह समाज को सुधारने के लिए इनोंने काम किया जदिदी जो थे एक कास बेश्ट था मुस्लिम का जो मुस्लिम लोगों के लिए बनाए गया था और वो मुस्लिमों को अपने culture के बारे में करते थे वहाँ पर मुस्लिम कम्यूनिटी का यह मतलब बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते थे और उनको सुधारते थे ठीक है तो एक तरह से यह क्या थे यह मुस्लिम रिफार्मर थे करेक्ट आंसर है और ठीक है चलिए आ जाते हैं और आज का एक लाग का क्वेश्चन रहा आपके इस्क्रीम पर जो है दे मेन ऑक्यूपेशन आप प्रस्या इन बिगिनिग अप्टीन सेंचुरी वाज बताना है आपको कि रसिया के लोगों का मुख्य व्यवसाय बीश्वी सताबदी में क्या था आपके ऑप्शन है या उत्पादन की था पॉल्ट्री फार्मिंग क्या ये उनका मुर्गी पालन था खिसिंग मचली पालन या अप्शन नम्बर डी एग्री कल्चर का था तो तुरन अप्शन कमेंट करके बताईए कि कौन सा आंसर इसका सही आंसर होगा आप तुरन बताईए चलिए जल्दी जल्दी question option number D पवन कुमार ओके ओके चलिए जल्दी जल्दी question को option को चूज करिए और मैं आपके comment को देख पा रहा हूँ अजे swipper D अंकिता D ओके ओके चलिए जल्दी जल्दी answer दीजिए comment section में तुरंत आये answer दीजिए आप जल्दी जल्दी comment करके option जी बिल्कुल बिल्कुल रिदिमा ओके चलिए तो मैं बताता हूँ आपके जो correct answer इसका है पिल्कुल agriculture है क्योंकि देखिए मैंने आपको बताया था जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बताया था कि वीडियो में मैंने बताया था आपक सब्सक्राइब करके 19-20 सताबदी में वह आपका था क्रिसी यानि एग्रिकल्चर वहां की जो किसान थे वह बहुत ज्यादा क्रिसी निर्भर थे और वह ज्यादा क्रिसी करते थे क्योंकि उस वक्त इंडुस्ट्रियल रिवोलूशन हुआ नहीं था उतनी अच्छे से वहा क्योंकि ज्यादा क्रवा रहा है मच्दूरों से लेकिन वह बहुत ज्यादा क्रप्त होते थे वह रा जमिदार मिले से उपारा नहीं होता टे वह तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि प्रूंचर जो था वो सबसे मैन जो ऑक्क्योपेशन था सबसे to मंजूब साय था विस्वी सताब्दी में रसियां के लोगों का ठीक है चलिए अब आज आते हैं अगले कोश्चन की और जो आज का अगला कोश्चन है वह आपके डिड़ लाक का कोश्चन है और इस तरह से आपके स्क्रीन पर रहा यह छटवा कोश्चन जो कि बहुत सोशलिस्ट समाजवादी लोग थे सोशलिस्ट लोगों ने मिल करके लेबर पार्टी के अस्थापना की थी और किस ने किया था मतलब उसमें और किसका कॉंट्रिवूशन था लेबर पार्टी की कोई क्वेस्टन याद नहीं रहेगा इस बात को ध्यान दीजेए का नोट जरूर से बना लिया करें कॉपी पेन लेकर बैटा करें ठीक है एक थी कंजर्वेटी पार्टी एक दिया हुआ लेबर पार्टी ठीक है तो लेबर पार्टी जो है वो किसके दोरा बनाई गई थी सोस लोगी व्यापारी ने बनाया था या यंग स्टुडेंट यानि युवा सिच्छार्थी या मां चात्रेक में बनाया था चलिए बताए फटाक से आप्सन नंबर कौन सा सही होगा तुरंत कमेंट करके बताए और वीडियो को लाइक करते रहिएगा ठीक है वीडियो को को अप्सन बताता हूं ठीक है चलिए रिदिमा डी आकरिष्ट गुपता बी ओके अरुन प्रताब चोहन डी पवन कुमार अजय ओके ओके चलिए ठीक है मैं आपको करेक्ट आंसर बताता हूं देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वह होगा ट्रेड यूनियन बिलकुल जिसने लोगों बिलकुल एंछे ट्रेड यू यूनियन जो है वहां के लोगों ने और हमिलकरके लेबर पार्टी की अस्थापना की तर यह क्यों पूछा गया यह कोशना दर शरीवे Friday के पूछा गया है। प्रपावित बनाई और जब पार्टी बनाया तो क्या हुआ कि उससे उन्होंने लोगों के अधिकारों को बताया कि कि देखिए मजदूरों के अधिकार यह किसानों के अधिकार यह है जनता के ऊपर बहुत ज्यादा टैक्स का बोज लादा जा रहा है जो राजा है उनके द्वारा तो इस तरह से आप समझ सकते हैं उनसे इंफ्लूएंस होकर लेवर पार्टी से जो रसिया के लोग इते इन्ह को यह पता होना चाहिए कि लेवर पार्टी का जो है यह संगठन किसने कि नहीं फिर थी पार्टी आपकुस्च लगोड्वी स्क्रामनी तर्की और बताइए कि कुं सा आंसर सही होगा ठीक है मैं आपके कमेंट देख रहा हूं आप जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक करते रहें ठीक है लिखने की जगह आप उसके आंसर को लिखिये तो ज्याधा बेहातर होगा आप कुस्टर को रहा है कि कभीड कीमेंट पहले के आ जा रहा है तो मैंने जैसा कि आपको पढ़ाया था फर्स्ट वर्ड वार में बहुत लोग रिदिमा बिल्कुल आपका सही जवाब है ठीक है और कुछ लोग ब्रिटेन कह रहे हैं नहीं बिल्कुल गलत आपका जवाब है दिखिए क्या है बिल्कुल पवन कुमार दिखिए आपका आंसर जब गलत है ठीक है आपका अंसर बिल्कुल गलत है क्योंकि जो करेक्ट आंसर है वह आपका क्या है वह आपका है ऊस्ट्रिया ठीक है मैं बताता हूं कैसे मैंने बताया था कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था तो 1914 में 1914 से 1918 तक तो समय दो पावर लड़ रहे ठीक है और दो पाउर कौन से थे दो पाउर थे सेंट्रल पाउर एक थे एलाइड नेशन ठीक है एक थे एलाइड नेशन तो सेंट्रल पाउर वो थे जो की एकदम यूरोप के बीच में आते थे मतलब सेंट्रल का मतलब क्या होता है सेंट्रल का मतलब ही होता है बीच में जो देश आ यह सब आपके Central power में आ जाएंगे कौन से जर्मनी ठीक है और तरकी तो जी एटी मैंने लिख दिया जर्मनी ऑस्ट्रिया और टरकी और एलाइड नेशन में कौन थे एलाइड नेशन में आपको पता ही है दोस्त थे वह कौन से दोस्त थे बहले ही आपस में लड़ते थे लेकि प्रांस ठीक है इस बात को ध्यान देना है उसके बाद कौन था उसके बाद रूस था रूस भी था और अमेरिका भी बाद में जुड़ गया ठीक है इस तरह से एलाइड नेशन यानि यह लाइड पावर में आप समझ गया है कि बृतन था और सेंट्रल पावर में जर्मनी और टर्की था मैंने आपको बताया है वह यहीं पुछा है कि अजर्मनी टर्की और कौन सा देस था तो आप से नंबर भी करेक्ट हो जाएगा और तो इस तरह से आप समझ सकते हैं इस कोरुषटन के आंसर को चलिए नेक्ट-क्रेस्ट पर आ जाते हैं और अगले क्रेस्ट क के सकते हैं कि अपरेल के परिघटना से किसका संबन्ध है आपको इसका आंसर बताना है कि अपरेAL के परिघटना से किसका संबन्ध है कारल माक्स का Aufgabe लेनिन का रियूं का इस टालिन का बताईए फट छब्यार बताई यह सक्षन में कि अए इस क्या होगा कि आपको अरप some नहीं मैंने बोला आपको आप सिर्फ और सिर्फ आप लिखेंगे नाम उसका ठीक है आप उसका आंसर नाम लिखेंगे नाम और किसी ने अभी तक वीडियो को लाइक मतलब जिसने कर दिया वो तो ठीक है लेकिन कुछ लोगों लग रहा है डिसलाइक भी कर दिया है क्या लाइक करिए ऐसा मत करिए चलिए ठीक है आपको आपके लिए इतना ज्यादा अच्छा चलिए मैं बता दूँ कि अपरेल थीसिस जो है उससे रिलेटेट जो व्यक्ति थे वो थे लेनिन ठीक है कौन थे लेनिन तो इसलिए करेक्ट आंसर होगा आपसन नमबर सी चलिए आजाते हैं अपने नेक्ट कोश्चन पर और नेक्ट कोश्चन की चर्चा करते हैं नेक्ट को आज जो है वो रसिया का राजा या रसिया का एक तरह से इंपरर या कहें थे सासक कौन बना ठीक है यह क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है दस लाग का क्वेश्चन है जो कि आपके एकाउन में डारेक्ट टांसर किये जाएंगे फट्टा फट्ट आपको इसका आनसर बताना है और जल्दी से जल्दी आप इसकाएं अशर बताएं आपके सामने जो ऑप्सन यहाँ को देख रहा हूं छलिए ठीक और या लेनिन ओके तो आप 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 इस कुष्टन का पाइन सर दीजिए चली जल्दी से जल्दी आप आप को यह भी बताना है कि लेनिन कम मरा था कल मैंने आपको बताया था कि लेनिन जो है वह कब देथ हुआ था उसका ठीक है और उसके बाद कौन प्राइम्मिनिस्टर बना वहा ह céu आपके सामने है ठीक है चलि फटा फट बताएं अप लेनिन स्टालिन उंकैं शहली है बताई आगे अगे बताई एकल कहा आउनज़ पनितर आद जंद आहीं और आट लोग हो गए एक कहा गायबtså इस जल्दी फिर से आईए वापस आईए जल्द तो जहां करके वापस देख रहा है या आपने कॉपी खुला हुआ रखा उसको बन करें अगर नोट बनाया तो बहुत अच्छा किया उन्होंने चलिए बहुत अच्छे आपके आंसर थे और आपके एकाउंट में आज साम तक यह ट्रांसफर हो जाएंगे चलिए ठीक है मैं आँसर जो है वह नंबर फिक है मैंने बताय था लेनिन जो था वो 1924 पास जो है उसकी मिर्ति हो गई थी वो मर चुका था और उसके पास जो है जो राजा बनता है वह बनता है इस टालिन जो कि बहुत बड़ा डिक्टेटर बनता है बहुत लोगों को मरवाता है जैसे हिटलर ने मरवाया था लोगों को वैसे ही रसिया में स्टालिन ने लोगों को बहुत बूरी तरह से मरवाया था जो भी लोग उसका बात नहीं मानते थे चलिए ठीक है इसके बाद मैं आपकी बात क तब तक मैं आपको अगला question लेकर चलता हूं आपके सामने जो अगला question है वो है question number 10 और आपके सामने जो question number 10 है वो है question number 10 है वो है जो कि कभी-कभी हो सकता है कि देखिए यह रसियान नहीं में इसली हो सकता है मेरा प्रोनुसियेशन उतना सही नहीं हो लेकिन आप देख पारेंगे स्क्रीन पे तो आप बताइए इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा यह कौन से चीज का नाम था मतलब किसका नाम था नाम था नोका या व्यूडेन नोका जो नाम था वो सोवियत संग में या रूस में किस चीज को कहा जाता था आपके सामने है जूता को कहा जाता था को कहा जाता था इसका करेक्ट आंसर क्या होगा ठीक है जल्दी जल्दी कमेंट करके बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए इसका अंसर क्या होगा आपके सामने ऑप्सन दिये हुए हैं ठीक है कि कमेंट करके बताइए इसका अंसर क्या होगा जल्दी जल्दी कमेंट करें कि अभी किसी का कमेंट नहीं आया हुआ है जल्दी जल्दी कमेंट करिए वीडियो को लाइक कर दीजेगा तो बात में शेयर भी कर दीजेगा ठीक है चलिए फटा फट बताइए इसका अंसर क्या होगा आपके सामने कि अपके अग्या क्रिष्ट कोट कि थीक ठीक है आप लोग तुक्का भी मारते रही है लेकिन जल्दी जल्दी आंसर दिजे इस क्वेस्टन गाई कि चलिए जल्दी-जल्दी आंसर देते रही है क्या होगा पूरा चलिए मैं बता दू आपको जो इसका correct answer होगा वो होगा है ठीक जो है उसका correct answer होगा क्योंकि head को जो है बुदेन वोका बोला जाता था ठीक है ठीक है कोई बात ने कोई बात ने रिदिमाँ कि पवन बूट नहीं होगा स्कार्प भी नहीं होगा जो क्या होगा है है टीक है है आजाते हैं नेस्ट कोईशन पर नेस्ट की बात कर लेते हैं चले आपका नेस्ट कोईशन है वह है 11 नमर कोईशन और जिसका भी चलिए, question number 11 आपके सामने है, वो ये है, which among the following groups was against any kind of political or social change, ऐसा इन में से कौन सा group है, या समू है, जो मानता था कि कोई भी, जो है, change नहीं होना चाहिए, चाहिए वो समाजिक तोर पे change हो, बदलाव हो, या वो राजनेतिक तोर पे बदलाव हो, कोई भी बदलाव नहीं होना चाहिए, ऐसा कौन से लोग मानते थे, क्या वो नेशनलिस्ट थे जो मानते थे ऐसा, क्या वो conservative थे, क्या वो liberals थे, क्या वो radicals थे, तो आप बताईए, इसका correct answer, क्या होगा, option number आप चूज करिए, फटा फट, और आपके सामने option आपके screen पे है, ठीक है, चलिए, जल्दी जल option को चुनिए, जो correct answer है, आपका वो क्या होगा, आपके सामने question ये है, कि कौन से ऐसे group है, जिनों ने ये कहा था, कि मैं कोई भी change नहीं चाहता, या political हो, चाहिए, social change हो, मैं कोई भी change नहीं चाहता, तुरंत आप comment section में आईए, और बताईए, कि इसका answer, क्या होगा, ठीक है, चलिए, फटा फट बताईए, इस question का answer, मैं आपके comment देख पा रहा हूँ, आप फटा फट answer बताईए, जल्दी जल्दी आप question थे, radicals, पवन कुमार, पवन कुमार ने कहा radicals, अच्छा ठीक है, मैं देख लेता हूँ, वैसे आपका answer गलत है, पवन कुमार, आपका answer गलत है, radical नहीं होगा answer इसका, चलिए, फटा फट आप answer करें, answer करें, मैं आपका देख रहा हूँ, comment ठीक है, चलिए, आपका comment मैं देख पा रहा हूँ, जल्दी जल्दी आप comment करिए, ठीक है, फटा फट comment करिए, comment करके बताईए, कि इसका answer क्या होगा, चलिए, आपके comment आनी रहा है मैं देख रहा हूं कि comment आप क्या नहीं रहें आप लोग लग रहा है कि वीडियो से पीछे चल रहें रिफ्रेस्ट करिए त्रवासा पेज को और फिर से वीडियो को connect करिए ठीक है लिबरल कहा है रिधिमान है ठीक है बहुत ही ज़्यादा गलत और मैं आप लोग को बहुत ही ज़्यादा बतलों आप लोग को लग रहा है कि यहां लाग करके वीडियो में ही घुस करके डिजिटल मारपीट करनी होगी आपसे लग रहा है अनुज पटेल बिलकुल बिलकुल conservative बिलकुल आपका सही आंसर है अनुज बिलकुल conservative थे मैंने बताया था कि conservative जो लोग थे आपसे नमर भी करेक्ट होगा उनका मानना ये था कि बिलकुल change नहीं होना चाहिए दरसल क्या था कि conservative का मानना ये था कि जो क्रांती है वो नहीं होना चाहिए राजा है राजा ही रहना था वो तो चर्च के ही लोग थे और चर्च से जुड़े हुए लोग थे जो कि मानते थे कि भाई वो तो टैक्स भी लगा सकते थे लोगों के उपर और उनके उनको तो बहुत सारे प्रिविलेज भी मिलते थे राजा की तरफ से तो इस तरह से वो खुद नहीं चाहते थे लाव होना चाहिए तो उनको कहा जाता था conservative क्या कहा जाता था conservative option number B correct answer है चलिए next question के और चलते हैं और आज का 12 नंबर question आपके सामने है आपके screen पे है कि बताइए कि निम्न में से कौन सा कथन जो है वो correct है यूरोप के बारे में after the French revolution यानि फ्रांस के करांती के बाद यूरोप के बारे में कौन सा statement बिल्कुल सही है question आपने बता दिया मैंने आपने पढ़ लिया होगा question चलिए आपके सामने option है कि suddenly it seems possible to change the aristocrate society of the 18th century लोगों के अंदर ये भावना है उठने लगी कि जैसे फ्रांस में लोगों ने सत्ता को उखार के फेक दिया था वैसे ही ठार्वी सताब्दी में पुरी यूरोप में ये बातें फैल चुकी थी कि हमें भी राजा को खतम कर देना चाहिए और however not everyone wanted a complete transformation of society कुछ लोग ऐसे भी थे जो पूरी तरह से change होना चाहिए ऐसे लोग सी option के साथ हैं और option नमबर डी जो है वह आल आप देबो यानि सभी हैं तो बताइए इसमें से कौन सा का बन काुन सा दी हैं तो बताई से कौन सा अंसर सही होगा ऐसे कौन से लोग थे या उनका क्या मानना था चलिए फटा-फट अंसर करके कमेंट सेक्षिन में बताईए कि इस Aa Will role-he yes a फटार क्या होगा क ह destroyingenики 较त्तल फटा-फटा बताई Belgian क्या और हैं तुम में तिम्हीं ओक्वाइट गलत अंसर आपका थसी बिल्कूल गलत आंसर है ठीक है जल्दी फटा फटा आंसर दीजी आपवलोग ने कुमार में ऐख व मन कुमार गलत अंसर अंगल अगले जल्दी जल्दी आप्शन चुनिए अनूजपटे ले गलत है आपका अंसर आमन गुपता अंकिता गलत है ओप्सिन नमबर है गलत गलत है सारे लोग गलत आंसर दे रहे हैं देखिए मैंने आपको बताया था कि यूरोप में जब सही है कि यूरोप के बारे में नहीं थाई तो बिल्कूल ए तो बिल्कुल सहिए की यूरोप के बारे में बिल्कुल सही है ठीक है तो ध्यां दीजेगा आप कोई आलब olması नहीं कहेगा ठीक है आप आप ने आनसर दे दिया कि लिब्रल जैसे चाहते थे कुछ हो लेकिन थोड़ा बहुत हो ठीक है जब कि रैडिकल जो थे वो चाहते थे कि पूरी तरह से परिवर्तन हो जाना चाहिए तो यह सब लोग थे मैं मैंने बात किया था कल जर्मनी का अगर आपने वीडियो देखा और नाइंट क्लास का तो म पूरा इज्जत जो था वो खराब हो चुका था एकदम उसकी इज्जत पानी में मिला दिया था लोगों ने आपके सामने जो ऑप्सन है वह यह है कि जर्मन और ऑरिजन ऑफ जारेना एलेक्जेंड्रा यानि जर्मनी के रहने वाली उनकी महारानी एलेक्जेंड्रा की वज था या बोथ A and B पहला या दूसरा दोनों तो फटा फट आंसर में बताईए कि कौन सा अंसर करेक्ट होगा आप तुरंत आंसर बताईए मैं देख पा रहा हूं और लाइब देख रहे हैं कि पांची लोग अभी है जल्दी जल्दी बताईए इसका क्या अंसर होगा ठीक है जल्दी बताईए कि करेक्ट आंसर आपके सामने क्या होगा आपके कमेंट देख पा रहा हूं और फटा फट आंसर दीजिए और पांच लोग बचे हुए है छे लोग हो चुके हैं जल्दी जल्दी आप रिजॉइन करिए आप कहां गायब हो जा रहा हैं आप लोग बहुत अंकिता सी अंकिता सी नहीं अंकिता गलत है आंसर आपका सी नहीं होगा आंसर गलत आंसर है ठीक है जल्दी जल्दी और आंसर दीजिए फटा फट आईए फटा फट आंसर दीजिए मैं देख रहा हूं आपके कमेंट को फटा फट आंसर दे आप ठीक है जल्दी आंसर ए ए ऐंड बी किस संग्याग्पोर जवाब हैं चलिए भी नीकूल प्रुसेश्टी तो देखे बिल्कुल मैंने आपको बताया था ते जो राजा था होति कि वो कितना बड़ा जादूबर इंसान था वहां हेवन करके राणी को तो हमेशा अपने अगे करता है हमेसा राजा का जो है दुलारा बन करके रहता है राजपूतीन पूरी स्थिती बेकार कर दी थी इसने और लोगों को यह इतना ज़ादा इसको अधिकार दिया गया था राजा के दौरा कि यह किसी के गहर भी चला जाता था और जो इसको पसंद आता था यो उठा करके उसको अपने कबजे में ले लेता था बहुत बड़ा आयाश टाइप का इंसान था राजपूतीन ठीक है और मैं ये भी बता दू कि ये भूत भूता भी इंसान था एक तरह से और इसके वज़े से भी बहुत ज़्यदा राजा जो है पॉपुलर हो गया बहुत ज़्यदा इसकी इज्जत खराब हुई और जर्मन औरिजिन की जो जारिना अलेक्जेंडरा थी इनकी वज़े से भी ऐसा बहुत जादा हुआ क्योंकि इनके फैसले जो थे जब राजा लेता था तो हर चीज गलत होता था जैसे फ्रांस की गरां पर नमबर क्वेश्टन तो नहीं है क्वेश्टन पर मज़ आई लेकिन आप देखिए दर फर्स्ट वर्डवार वीच इस्टार्टेट इन 1914 रसिया फॉर्ट अगेंस रसिया ने किसके साथ लड़ाई लड़ी थी 1914 के फर्स्ट वर्डवार में आपके आपके सामने हैं जल आईए फटा फटा आईए जल्दी से आईए आप जल्दी आंसर दीजियो क्वेश्टन का आपके सामने क्वेश्टन है कि 1914 में जब लड़ाई हुई थी फर्स्ट वर्डवार हुआ था प्रतम विश्विद हुआ था तो उस समय जो है किसके खिलाफ लड़ रहा था रसिया ठीक है आप तुरंद बताईए आपसर नमबर आपका कौन सा करेक्ट होगा तो फटा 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 आंसर बताईए आफ रिदिमा जर्मनी एंडस्ट्रिया बिल्कुल बिल्कुल वेरी गूड रिदिमा बिल्कुल सभी आपका जवाब है चलिए ठीक है आब अब में टाइम ज़्यादा लग रहा है तो इसलिए जो फर्स्ट कमेंट करेगा उसी का मैं आपको नाम लूँगा ठीक है बिल्कुल जो करेक्ट आंसर है वो है जर्मनी और आस्ट्रिया आपसर नमबर भी ठीक है यह बिल्कुल सही है क्योंकि मैंने बताया था कि रसिया तो जाहिर से बात है तो वह आपवर के साथ है तो बेरेटन फ्रांस के साथ था दहतना तो जाहिर से बात है वह किसके खिलाप लड़ेगा तो टर्की जर्मनी और आस्ट्रिया के ही न खिलाप लड़ेगा तो इसलिए ध्यान रखेगा correct answer होगा option number B Germany and Austria चल दिए आ जाते हैं आज की next question पर आज का next question जो है वो है who led the Bolshevik group in Russia during the Russian Revolution ठीक है Bolshevik दल का नेता कौन था मैंने ये question जो था वो repeated question है समझ दीजिए इसका answer तो आप लोग जानते ही होंगे Bolshevik था Vladimir Lenin ठीक है correct answer Vladimir Lenin होगा चले next question क्यों चलते हैं आज का next question है वो है option question number 23 नहीं है लेकिन फिर भी देखिए socialist took over the government Russia through the बताना है आपको कि रसिया में जो socialist लोग थे उन्होंने कैसे government को वहां के राजा को गिरा दिया और वहां के लोगों उन्हें कौन सी ऐसी क्रांती की थी जिसकी वज़े से उन्होंने जो है रसिया में अपनी government अपनी सरकार बनाई थी ठीक है तो बताईए और सब्सक्राइब और अक्टूबर रिवोलिशन नॉम्बर रिवोलिशन दिसंबर रिवोलिशन या फरवरी रिवोलिशन बताईए फटा फट आंसर बताईए इसका आंसर क्या होगा ठीक है आप तुरंत आंसर चुन सकते हैं इन options में option number a या b या c या d कौन सा option होगा तुरंत आप आंसर करें ठीक है अक्टूबर रिवोलिशन बिलकुल आपका सही जवाब एख्वुबर रिवोलिशन बिलकुल सही आंसर इसका देखर गया इस बात को अक्टूबर रिवोलिशन जो था वह ऐसे क्या था कि आप क्टूबर रिवोलिशन में यह बात कही गई थी त conservatives हो महीना जो था वों October कहा ठीक है इस लिए उसको अक्टूबर रिवल्यूशन भी कहा जाता है या फ्रेंच रिवल्यूशन भी कहा जाता है तो क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि अक्टूबर किस क्रांती का नाम है या किस क्रांती को अक्टूबर रिवल्यूशन कहा जाता है या नि रिखेन रखिएगा चलिए आज आज आते हैं नेश्ट कोउच्ट पर और ने यह रहा इस्क्रीन पर आपके ठीक है चलिए जो कश्टन आपके सामने है वह यह है कि अपको बताना है कि सुरूवात में जो रसिया के लोग थे वह अधिकतर कहां काम करते थे आप बताइए तुरंद इसका अंसर क्या होगा जल्दी फटा-फट बताइए इसका अंसर क्या आपके सामने हैं अपसन इंडुस्रियल सेक्टर, एग्रिकल्चर सेक्टर, मारिनिंग सेक्टर या ट्रांसपोर्ट सेक्टर फटा फट इसका answer comment section में बताईए आप question A B C D नहीं लिखेंगे option आप इसका answer लिखेंगे छी के आप answer लिखेंगे type करेंगे answer फटा पड़नी किये मैं आपको answer बताउंगा भी फटा फट का question है जो आपको direct transfer किये जाएंगे चलिए फटा फटा आंसर आप दीजिए इस question का ठीक है और साम को होते होते आपके account में transfer किये जाएंगे और फिर आप जो है इस lockdown में बहुत ही बहतरीन तरीके किसे पार्टी कर सकते हैं और इस तरह से आपके सामने बहुत अच्छे अच्छे question भी आएंगे बिल्कुल बिल्कुल अंकीता अग्रिकल्चर सेक्टर बिल्कुल आपका answer सही है इस तरह से जो correct answer होगा ऐसा लगता है कि आप लोग का answer लेट में आ रहा है लेकिन चलिए ठीक है अंकीता का मेरे पास सबसे पहले answer आया है जो है बिल्कुल अग्रिकल्चर सेक्टर आपसर नमबर बी मैंने आपको इससे पहले भी बताया था चलिए आ जाते हैं अपने नेस्ट कोश्चन पर और आज के हमारा नेस्ट कोश्चन है फार्मर के जो कम्यून थे उनको किस नम से जाना जाता था बताइए फटा फटा आप बताइए कि जो कम्यून थे वो जाते थे रसिया में ठीक है वो फार्मर्स जो थे कम्यून थे फार्मर्स के वो किस नम से जाना जाते थे जार ड्यूमा मीर या कोसाक्स बताइए correct answer क्या जल्दे बताइए तुरंत नाम लिया जाएगा उनका जो करेकिस आंसर देगा उनका नाम लिया जाएगा आपको बताना है कि जो कम्यून थे फार्मर के साथ उनका क्या नाम था उपसन आपके सामने जार है ड्यूमा है मीर है या को सैक्स है बताइए फटाक से इसका अंसर क्या होगा इसपा अंशर करें आगा अंशर कर रहे हैं फटा फटा आप आंसर करिए थीक है मीर बिल्कुल अंकिता बिल्कुल आपका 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 तो yağमकर बताइए कमेंट सेक्चन में तो jar किसको कहा जाता था जैक किसarner को इसको कहा जाता था pense जाता रिदिब है इसमार्ट इसवाब है किंग को कहा जाता था अजय co ट्रांसपोर्ट नई नोगेगा तो ट्रांसपोर्ट कहां से लगेगा ट्रांसपोर्ट को तब वह हो इंडेस्ट्री बड़ी-बड़े हो जब समान कच्छे माल को जब रॉम मैटेरियल को आपको बहुत जला दूर तक पहुचाना हो आपको सड़कों के माध्यम से तब ट्रांस्पोर्ट का यूच किया जाता है जब आपको इंडेस्ट्री ही उतनी नहीं लगी होगी तब कहा से इंडेस्ट्री नहीं लगी थी उस वक्रूस नो तनी ज़ादा ठीक है जब से पहले इंडेस्ट्रियाल रिवल्यूशन कहां हुआ था आप तुरह कमेंट करके बताएए इंडेस्ट्रीयल कहां हुआ था फटाफट आप अफट आ बताए यह कर रसिया रिदिमा बिल्कुल गलतर है मैं आप लोग को लग रहाए डिजिटल डिजिटल देना पड़े हा लग रहा है क्यूंकि मैंने अभी बताया आपके सामने कि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन बिल्कुल अंकीता आपका सही aanser है इंगलेड में हुआ था मैं आपको बताया भी था कि industrial revolution सबसे पहले यूरोप में अगर कहीं हुआ था तो वह रही इंगलेड में ठीक है इस बात को ध्यान रखना है आपको बहुत ही ज्यादा important question है ठीक है और चलिए बता प्रफशन आप एक ही कमेंट में देंगे दोनों आंसर सेंट पीटर्स बग जो है वह किसके नाम पर रखा गया है और यह कहां है ठीक है आप तुरंद बताइए फटा फट आंसर बताइए और मैं आप से कोश्चन पूछता ही रहूंगा चीक ठीक है चला फटा फट आंसर बत और संसी सदाफ खान जा चलिए बिलकुल बिलकुल सदाफ खान आप का अशर से यह मीर बिल्कुल तो सदाफ खान आप शेयर कर दिजिएगा अपने ग्रूप में और लोगों को बता दीजिएगा कि क्लास छे बज़े से चलती है रोज ऑनलाइन आपकी ठीक है जर्मनी में पीटर के नाम पर जर्मनी में नहीं है पिटर्सबर्ग जर्मनी में कहा है जर्मनी में नहीं है जर्मनी में बिल्कुल नहीं है पिटर्सबर्ग जर्मनी का एक वर्ड है पिटर्सबर्ग लेकिन जर्मनी में नहीं है आपको ये बताना है कि वो पिटर्सबर्ग जो है किसके न सबसे नाम रखा गया था मैंने बताया था आपको कि सेंट किंग नाम सेंड किंग ये सेंट कौन से कि येीं कौन से किंग है सेंट कि ये 22-200 ऑनकी कहते हुएं वाय seas KP चलिएक पहले कोई वात नहीं 50 नाम पर रखा गया था चलिए आप ये कुश्टिन बताएंगे कि रसिया में सबसे ज़्यादा किस चीज का प्रोडक्शन होता है किसका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है कोई बात नहीं पूरा नाम भोल गए आप कोई बात नहीं आप रिवीजन नहीं करते हैं इसलिए बोल जाते हैं सो ये कम ठीक है सो ये कम और पढ़ कि ऑपसर करեղ फटाफ़त आंसर करिये आप लोग मैंने अभी बताया आपको कुश्टन आपके सामने यह है कि रसिया में सब से ज्युदा प्रोडक्षन जो होता है वह किश क्नूलों कि जल्दी जल्दी बताये फटाफ़त आंसर हो सब फटाफ़त आंसर गो आप लोग अंसर अभी तक नहीं आपका आया अभी तक मैं देख पारा हूं अभी किसी का अंसर नहीं आया हुआ है अभी किसी का भी जवाब नहीं आया हुआ है कि अभी तक किसी का भी जवाब नहीं आया हुआ है और गायब हो गए है लोग सारे लोग गायब हो गए है चार पांट लोग बचे हुए है कहां सब चले गए नैचुरल गैस अंकिता नैचुरल गैस बिलकुल आपका जवाब बिलकुल सही है नैचुरल गैस मैंने कल बताया था कि रसिया जो है Natural gas बहुत ज़्यादा प्रोड़क्शन करता उसका और पूरे देश के लोग जो है रसिया से Natural gas लेते हैं ठीक है चलिए जल्दी बताइए कि रसिया जो है बिलकुल बिल्कुल ठीक है थीक है अप नाम रखा गया है चलिए ठीक है रसिया में वह मौसको है यह तो ठीक है लेकिन आपको बताना है कि रसिया की करेंसी क्या है ठीक है यह लास्ट क्वेश्चन है आपका और आप जो है बताएंगे फटाफट और रसिया को किस नाम से जाना जाता था पहले यह भी बताएंगे आप जल्दी फटाफट बताईए कमेंट सेक् अब जादा आपके लिए इंपोर्टेंट नोट रहें और याद रहीए और रिदिमा बिल्कुल ठीक है रूबल अजी आजय कुमार ठीक है आपका अंसर रूबल तो यह आप लोग कभी भी देखिए जब आउनलाइन हुआ करें जब आप लोग क्लास लिए तो ऐसे जब रहा करिए जहां पर नेटवर्क अच्छा हो इस्टैबलिस हो जा नेटवर्क फटाफट बताईए कि हमने पूछा आपसे क्वेस्टन आपसे यह भी पूछा है मैंने कि रूस में जो है वो करेंसी तो रूबल थी ठीक है बिल्कुल ठीक है आपका अंसर है तो ऐसा करते हैं च को डें कि रसीया को बाटने का काम कौन सा माउंटन करता है तर यह करता है कि इश्ट और वेस्ट रसीया को बाटने का काम जो है वो कौन सा माउंटेन करता है कौन सा माउंटेन जो है जिसने एस्ट और वेस्ट रसिया को बाटा था ठीक है जल्दी जल्दी बताइए और किसने बाटा था यह भी बताएंगे पॉर्देमा बिलकुल यूराल मांटेन किता यूराल मांटेन बिलकुल आप लोग बहुत सही आंसर दे रहे हैं, उम्मीद है कि आप लोग जो हें इस वक्त के बिस्य में बैथने लाइक हो चुके हैं साथ करोड तो अभी नहीं कहेंगे लेकिन एक करोड जीतने लाइक हो चुके हैं और बिल्कुल आप उस जगह पहुच चुके हैं लगवा आप जा रहे हैं जहां पर मैं आपको पहुचाना चाहता था बिल्कुल सही जा रहे हैं आप लोग और यूराल माउंटेन इसका करेक् को में ठीक है जल्दी जल्दी बताइए वैसे आपको जल्दी से बताना है इस वीडियों को मैं जो है आपके सामने देख पा रहा हूं आपका कमेंट और आप बताइए जल्दी से कि किसने जो है रसिया को फिलिप जॉन वान इस्ट्रालेंबर्ग वेरी गुड रिदिमा व जरूर बना लीजिए और कमेंट जिसका नहीं आ पा रहा है वो अपना नेटवर्क सही करें क्योंकि कमेंट नहीं आ पा रहा है जिसका दो बहुत लोग एसे नहीं आ पा रहा हुगा क्योंकि अपका नेटवर्क अच्छा हो क्योंकि विलिप ज todd rise tocard चो प्लेन बहूंन Пос améric in集 मुझे दिखाई दे कमेंट सामने रहेगा तुम्हें आपका अंसर अच्छे से बता पाऊंगा और यह भी मैं कह रहा हूं आपसे कि जब रसियन रिवल्यूशन मैंने कल पढ़ाया आपको तो आपने वीडियो को जाकर अगर नोट बनाया होगा तो बहुत सारे क्वेशन का अंसर आप दे पा रहे होंगे और अगर किसी ने रसियन रिवल्यूशन का मेरा वीडियो नहीं देखा है वन आवर 42 मिनट का एक घंटे 42 मिनट का वह जाकर देख लीजिएगा जिससे आपकी सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और उमीद है सारे क्वेशन का आं बहुत हमने डीटेल में उसमें बताया है आप लोगों को ठीक है चलिए अब अब उमीद है आपसे नेस्ट क्वेशन लाश्ट क्वेशन क्योंकि गंटे में बाद दो मिनट बाकी है तो मैं आप से लाश्ट क्वेशन करके यहां से फिर क्लास इंड करूंगा और फिर आपक के लिए जो लाश्ट क्वेश्टन है वह यह है कि नैचुरल जो गैस है वह जर्मनी किससे सबसे ज्यादा लेता है डिपेंडेंट है जर्मनी नैचुरल गैस सबसे ज्यादा किससे लेता है चलिए बताइए फटा फटा आंसर आप बताईए जर्मनी सबसे ज्यादा चाहिए आप कि Germany किस देश से सब से ज्यादा Natural गैस लेता है और डींडेंट है फूरी तरह से उस्से ही वह लेता है ठीक है जल्दी वता यह प्ता फटए वहीं बिलकुल अंकीता बिलकुल सही आपका जबाब है रसिया से बिल्कुल रसिया से ही लेता है और आप फटाफट USSR का फुल kings करके तुरंक के सामने तुरंत आंसर दीजिए, मैं वेट कर रहा हूं आपके आंसर का, ठीक है interior अंसर क्या है इसी तरह मैं हर दिन class लेता रहूंगा आपका, एक दिन मैं theory लेके चलूंगा और अगले दिन जो है के question लूंगा ठीक है MCQ के रूप में इससे आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी Union of Soviet Socialist Republic रिदिमा विल्कुल बहुत अच्छा आपने जवाब दिया है बहुत ही बहुत बहुत सुक्रिया आपके जवाबों का और आप लोगों ने जिस तरह से में दिजार करूंगा और मेरे भाई भी दूँगा ठीक है चलिए तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए तब तक के लिए धन्यवाद बाई बाई